इतने विकास कारे हुए है और दो साल का क्या लिखने आप देखा जो का किस तरीके से मुदी जी का जो काम बोड़ा चकार हो सबसे फ़हले तो आप सभी को नमस्कार देश के श्रश्वी प्रधानमंत्री माननी नरेंद्र मुदी जी के नव वर्ष के कारेकाल पुरा हुआ है हम उनका स्वागत करते हैं अनेको अनेक कारेक्रम भारतिय जनताफार्टी ने हम लोगों के बीच में जा रहे हैं 30 मई से लेके 30 जून तब हम लोगों से मिल रहे हैं जनसंपर्क कर रहे हैं और एक जबरजस्त जाहिर सभा हमने इस गोरे गाउं में लिया है उसके साथ जो मोदी साहब ने जो लाभार्थियों के लिए जो काम किया है ऐसे हम लोग लाभारतियों से मिले हैं और उनकी एक सभा हुई है और साथ में सयुक्त मोर्चा जो भारतिय जनता पार्टी के साथ साथ जो महिला मोर्चा, युवा मोर्चा, अनुसुची जाती मोर्चा जो अनेक मोर्चा जो कि भारतिय जनता पार्टी के साथ मिलकर काम करती है ऐसा एक हमने संयूक्त मोर्चालिया जिसमें हमारे पालक मंत्री मंगल जी मंगल प्रभात लोड़ा जी आये थे और उसी के साथ साथ 20 तारिक से लेके 20 से लेके 30 जुन तक जन सपमर घर घर अग्यान घर घर लोगों से मिलना और मोदी जी के जो नव वर्ष में उनके कारेक पुसिन कल योगा दिवस के रूप में हम लोगों ने अलग अलग जगह पे मुंबई में गुरे गाउं में हरवाडों में मनाया गया और करीब करीब यह जो पत्रक है मैं आप लोगों को दूँगी पत्रक करीब 60,000 पत्रक जो लोगों के घर में जाएंगे और मोदी जी के कारेकाल के बारे में लोगों को जानका उसके साथ साथ बुक्लेट भी हमारे पास है, बुक्लेट भी हमने कुछ विस्ष्ट कामों पसा बनाया हुआ है यह भी हम आपको देंगे और इस तरह से मोदी जी ने जो काम किये हैं नौ वर्ष में और उसके साथ साथ आने वाले समय में सोशल मीडिया में जो लोग इन्वाल रहते हैं सोशल मेडिया का काम लोगों के बीच में लोगों से मिलना है उसी के साथ साथ वैपारी संविलन एक बड़ा वैपारी संविलन हम लोग इस बुरेगाओ और इस जीला में हम लोग कर रहे हैं साथ में कल 23 तारिक को श्यामा प्रशाद मुखर जी के पुन्यती थी के निमित कारिक्रम होने वाला है और देश के प्रधान मंत्री जी नरेंद्र मोजी जी लोगों को संबोधित करने वाले हैं और 25 तारिक को जो अमर्जनसी लगी थी अमर्जनसी में उस वक्त जो लोग नहीं थे याने जो युवक हैं जिनका जन्म ही नहीं हुआ था आईसे लोगों को और प्रबुधनागरिकों को एक बहुत बड़ा कारिकरम मुंबई में 25 तारिक को होने वाला है और 27 तारिक को पर लोगों से बात करने वाले हैं, भारती जनता पार्टी के कारिकरताओं से बात करने वाले हैं, लोगों से बात करने, वो जूम पर मिलेंगे, लोगों से बात्चीत करेंगे, एक ऐसा पूरा कारिक्रम, पूरे महिने भर का किया है, और इस तरह के हमारे कारिक्रम चल रहे है महिला शशक्ति करण को लेकर देश के पर्थान मंत्री मानिनी नरेंद्र मुदी जी ने बहुत बड़े बड़े काम किये हैं सबसे बड़ा काम जो मुझे लगता है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभ्यान के अंतरगत आज की तारिक में आप देखेंगे तो 1000 लड़के के पीछे 1020 लड़किया हैं इतनी बड़ी तब्दिली आई है चहां पर की सौ लड़कों के पीछे असी लड़कियां थी, नबे लड़कियां थी आज हजार का रेशियो देखेंगे तो वहाँ पर लड़कियां लड़कों से पहने का मतलब की आगे हैं दूसरा अगर आप देखेंगे तो उजोला योजना के अंतर्गत खास महिलाओं के लिए उजला युजना के अंतरगत साढ़े नौ करोर लोगों के घर में कनेक्शन पहुचा है उसके साथ साथ आप देखेंगे तो श्वक्ष भारत मिशन के अंतरगत 11 करोर 72 लाग लोगों को सौचाले मिला जिसके कारण कि महिलाओं के बलतों है इजदगर उसका नाम दिया गया है कि महिलाओं को बाहर में खुले में ना जाना पड़े इसके लिए 11 कोटी 72 लाग लोगों के लिए सौचाले बना गया है जिसमें खास करके महिलाओं के लिए इजदगर का ये एक विशेश रुप के देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने काम किया है और मैं उनका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ कि उन्होंने महिलाओं के बारे में अलग-अलग धंग से उन्होंने सोचा है और दूसरा गोरे गाउन विजान सबसे आप आती हैं अगोरे गाउन में क्या विकास का रहे हुए वर्सों में आपने क्या देखा तब कर गोरे गाउन जो आपने जो विकास बोरे गाउन का जो डिवल्ट्मेंट जब नौ वर्ष पहले जब मैं आई 2014 में, उसके पहले में नगर से वक्ती आप लोग सब जानते हैं, मुंबए के लोग जानते हैं, तो जब मोदी सरकार में हम लोगों को आमदारों को जो लड़ने का आुसर मिला देवेंदर जी के आशिरवास से, मोदी जी के आशिरवास से हम लोग सब चुन कर आए आमदार लोग तो गोरे गाओं के जो रुके हुए काम थे अनेकों काम बड़े-बड़े प्रोजेक्ट जो काफी समय से रुके हुए थे उस काम को पूरा करने की कोसिस की जैसे सबसे पहले जो हमने काम किया कि गोरे गाओं सावरकर ब्रिज जो का हुआ था उस काम की शुरुवात करवाई और वो काम कंप्लीट किया आज उसका एक्सपांसर हो रहा है उसके साथ साथ में आप देखेंगे तो टोपी वाला मार्केट और टोपी वाला नाट्यगर यह भी काम मैं तो जब से नगर से वक चुन के आई हूं तब से सुन रह अब आज वहां पे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के हाथों से 220 बैड का हॉस्पिटल वहां बनने जा रहा है ठीक उसी तरह से गोरेगां स्टेशन के पास पहले पुराना मैटरिटी होम था जरूरत मन लोगों के लिए लेकिन वह गिरा दिया गया था और उ उसको हमने बनाने का काम किया और आज जो जरूरत मंद है उनको जहां पे वहां पे एजी जाके लोग अपना वह मैटरिटी होम है वह महीलाया जाती है रेजियों को सारी सुविधा मिलती है वह काम किया गोरेगाओ इस्ट में जो ट्राफिक की समस्या थी सबसे प्राबलम यह था कि गोरेगाओं के अंदर जो रास्ते थे जो स्टेशन के बाहर इतनी भीड रहती थी और फिर हमने सामने एक बहुत बड़ा उनका बस डीपो था पुराना घास का बजार था जो गास बजार नहीं था पुराना वहां पर बाहर से भैस लाते थे और वहां एक रैंप कि बस जो है रास्ते पिन्ना खड़ियों के वो डीपो में चली जाए आज गोरेगाओं के इस्ट का काफी ट्रैफिक की समस्या हमने कम की है जो सबसे बड़ा हमारा प्रोजेक्ट है बांगूर नगर का जो विश्य है कि आज सौ से भी जादा बिल्डिंगे हैं लेकिन उस प्रोजेक्ट के अंदर अटकी हुई थी खास करके वह विश्य हमने उसको लिया देवेंद्र जी से हम लोग उसमें हमारे मुख्यमंत्री थे वह मिले आज वह काम पूरा प्रोजेक्ट हटा दिया गया है सबसे बड़ा जो आज गोरे गाओं में हम लोगों को ख्याती मिली है या मुझे जो संतुष्टी है काम करने की की CRJ निकल गया है CRJ निकलने से लोगों के क्योंकि बिल्डिंग गिर रहे थे अब लोगों की बिल्डिंग की काम की शुरुआ थे मैं अपने DCM साब को बहुत-बहुत अभिनंदन करती और मुख्यमंत्री जी का भी अभिनंदन नेकना सिंदे साब करती उसके साथ में आप जानते हैं कि गोरेगां में जो सबसे बड़ा काम हुआ है गोरेगां और ओशिवरा के बीच में अगर आप देखेंगे तो कोई आजादी के बादेते अमृत काल चल रहा अमृत महुसो चल रहा आजादी के लेकिन कोई भी नया इस्टेशन नहीं बना था चर्च गेट से लेके दैसर तक वहां पर हमने नया इस्टेशन बनाया रोशिवरा में और उसका नाम दिया राम मंदिर यह जो इस तरह के जो बड़े-बड़े जो काम है आज तो आप देखें कि जो सरकार हमारी है हमारी देवेंदर जी हमारे उ 63 रोड का परमिशन मिला हुआ है, STP प्लांट मुंबई जैसे शहर में STP प्लांट नहीं था तो ऐसे STP प्लांट का भी प्रोपोजल पास हुआ है उसके लिए बजट का सेंक्षन हुआ है, उसकी काम की शुरुआत हुई है आने वाले तीन साल के अंदर यह जब पूरा को जाएगा तो जो वेस्ट वाटर बीना ट्रीट किये हुए समुंदर में जा रहा था अब वो ट्रीट होके समुंदर में जाएगा तो इस तरह के अनेको कारियर और ब्यूटिफिकेशन देखने पुरे रास्ते में अब लग रहा है कि मुंबई मुंबई जैसी है सरकार बदली है पुरा ब्यूटिफिकेशन हो सवचाले की मरमत हो जुपडपटी में नए सवचाले रिपेरिंग इस तरह से अनेको काम और आप देखिए कि कांग्रेस के जमाने में एक मेट्रो अंदेरी से चलती थी आज पुरा मेट्रो का जाल बिछा हुआ है और ऐसे नए अनेक प्र जो सबसे पहले तो आप डिटिफिकीशन देख लीजिगाए फिर उसके बाद में इन्दर देखेंगे कि से बहुत बड़ा है похाहां बहुत लंबा休म है है खाली घृडिंग पेलिंग नहीं है तो वह वर्प ने भीडंग रहा है हो नहीं है तो ArgentineHyok भीड़मनडिक्रार चर्वान काम पाल्स द्रफ्र्ख्रव किया शणार है कि वह बहुत के बड़ा काम है जो की तर्मश्टी को चोटे एक जो आप देखेंगे न तो आपको समझ में आएगा कि हर काम को गती जो हमारे मुख्य मंत्री जी और हमारे DCM सरकर रहे हैं मैं उनका बहुत बहुत अभिनंदर करती हूँ और एक विशे जो पत्राचाल का है जो कि वो काम रुका हुआ था हमने विधान सभा में तीन बार विशे उठाया था आज पत्राचाल के लोग खुश हैं उनको जो उनका ठक बाकी था 12 लाक रुपया ओ तीन सव से अधिक लोगों को 300 से भी लोगों को पैसा दे दिया गया है लोगों के अकांट में पैसा आया है ऐए वह बहूत खुशी की बात है यह नई सरकार ने ये काम किया है क्योंकि पहले की सरकार ने तो भाड़ा देना मना कर दिया था लेकिन अभी की सरकार ने यह काम किया इसल Blick का बहुत भुए धन्यवाद देती ही